बिग बॉस 16 के लेटेस्ट शनिवार का वार एपिसोड में सलमान खान ने शालीन भनोट और एमसी स्टैन को फटकार लगाई। इतना ही नहीं, सलमान ने खुलासा किया कि हिंसा करने के लिए स्टैन को चार हफ्तों के लिए एविक्शन के लिए नॉमिनेट किया गया। सलमान ने शालीन और स्टेन से बात करने से पहले उन कंटेस्टेंट्स को उठकर जाने के लिए कहा जो जबरदस्ती दूसरे के मसले में टांग अड़ाते हैं। इस पर प्रियंका चौधरी और अंकित गुप्ता दोनों उठकर चले गए और लिविंग रूम में बैठ गए। बाद में सलमान सुंबुल तौकीर को भी लिविंग रूम में जाने के लिए कहते हैं। इसके बाद सलमान खान शालीन भनोट से पूरे मामले को लेकर बात करते हैं। इस दौरान शालीन बार बार जाने के लिए कहते हैं। सलमान भी कहते हैं कि कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से वो जा सकते हैं, उन्हें किसी ने रोका नहीं है। शालीन सलमान से बात करते हुए इमोशनल हो जाते हैं और रोने लगते हैं। टीना उन्हें दूर से ही कंसोल करने की कोशिश करती हैं। फिर सलमान खान ने एमसी स्टैन से बात की और कहा, स्टैन जब किसी को गाली बकता है ना तो वापसी में सुनने की भी आदत डाल लें। अम्मी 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 करता रहता है ना तू। अम्मी को ये क्लिप भेजो। जब स्टैन ने माना कि वे गलत था तो सलमान ने उनसे शालीन से माफी न मांगने पर सवाल किया। स्टैन ने कहा कि उन्होंने माफी मांगी है, लेकिन शालीन ने कहा कि वह स्टैन से ऐसा नहीं किया बल्कि उनका मजाक उड़ा रहे थे। अब्दुल रोजिक के साथ मिलकर शालीन भनोट ने कहा कि अगर एमसी स्टैन शो में रहते हैं तो वह बिग बॉस 16 के घर में नहीं रहना चाहते। उन्होंने सवाल किया कि टीना दत्ता से क्यों पूछा गया कि स्टेन को घर से बाहर किया जाना चाहिए या नहीं। इस पर सलमान खान ने समझाया कि बिग बॉस ने टीना को ये अधिकार इसलिए दिया क्योंकि वह शालीन और शिव के बीच मौजूद थी जब पूरी बहस हुई थी। इसके बाद सलमान खान ने शालीन से पूछा कि क्या वे अब भी शो से अपनी मर्जी से बाहर निकलना चाहते हैं। शालीन ने कहा कि उन्होंने अब अपना विचार बदल दिया है, वह घर में रहना चाहते हैं और टीना दत्ता के पास जाकर बैठते हैं। बाद में घर में आयुष्मान खुराना और जयदीप अहलावत ने घर में अपनी फिल्म एक्शन हीरो के प्रमोशन के लिए आए और इस दौरान दोनों ने घर वालों को बीबी के सितारे का टास्क दिया।